दोस्तों, आपने 11 kv की जो ओवरहेड लाइन होती है उसको आपने ज़रूर देखा होगा। साथ में जो 440 volt की जो सप्लाई होती है, जो हमारे घरों तक सप्लाई आती है, जिससे हम सप्लाई को लेते हैं, उसको भी ज़रूर देखा होगा। तो आपने कभी क्या एक चीज़ नोटिस की है कि जो 440 volt की जो लाइन होती है, जो conductor होता है, वो अक्सर मोटा होता है जो हमारी 11 kv की सप्लाई आती है उसके conductor से। अगर आपने अभी तक नहीं देखा तो आप कभी भी देखना, और जिनने देखा होगा उनने ज़रूर नोटिस किया होगा और उनके मन में ज़रूर क्वेश्चन आया होगा कि जब 11 kV की सप्लाई उसमें बहुत ज़्यादा सब वोल्टेज है तब उसमें तो patla wire use कर रहे हैं, लेकिन जो 440 volt जो कि कम वोल्टेज होता है, बहुत कम होता है, लेकिन उसमें mota wire kyun use करते हैं। तो आज के वीडियो में हम आपको यही बताने वाले हैं कि जो 11 kV की ओवरहेड लाइन होती है उसमें जो हम conductor use करते हैं उसको patla kyun use kiya jata hai, और जो 440 volt की जो लाइन होती है उसमें जो conductor का यूज़ करते हैं उसको mota kyun रखा जाता है। तो अगर आप इसको डिटेल में जानना चाहते हैं तो वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें, और अगर आप इसी प्रकार की और भी वीडियो देखते रहना चाहते हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, क्योंकि हम अपने चैनल पर इस प्रकार की वीडियो लाते रहते हैं जो आपको बहुत काम आ सकती हैं। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो इसको समझने के लिए हमें एक इम्पॉर्टेंट बात पता होनी चाहिए जो कि सभी को होगी कि जब भी हम कोई वायर या केबल या जो conductor है यूज़ करते हैं उसको लोड के हिसाब से ही हम सेलेक्ट करते हैं। अगर हमारे घर का लोड ज़्यादा है तो हम वहाँ पर mota wire use करते हैं, और जो भी conductor या कहीं पर लोड ज़्यादा होता है तो वहाँ पर हम mota wire या conductor use करते हैं। तो हम ये चीज़ देखते हैं कि हमें इस conductor से या ये जो वायर है उसमें से कितनी करंट फ्लो करानी है, तो इसके आधार पर ही कोई भी conductor या वायर है उसको सेलेक्ट किया जाता है। तो मान लीजिए जो हमारी 11 kV की सप्लाई है वहाँ पर हमने एक डिस्ट्रीब्यूशन ट्रांसफार्मर लगाया और उस ट्रांसफार्मर से हमने 100 घरों को सप्लाई दी। किसी में हमारा सिंगल फेज़ कनेक्शन है और किसी में थ्री फेज़ कनेक्शन है। तो मान लीजिए हमारे जो भी 100 घर कनेक्ट हुए हैं तो ट्रांसफार्मर तक जो हमारा लोड कनेक्ट होके आ रहा है उसमें मान लीजिए हमारा 300 एम्पियर का करंट फ्लो हो रहा है तीनों फेसों में। तो हमारा अगर लोड बैलेंस रहेगा तो उसमें हमारा 100-100 एम्पियर करंट है वो सिंगल फेस में रहेगा, एक एक फेस में रहेगा। तो उस हिसाब से हमें देखना होता है कि अगर हमारा यहाँ पर 100 एम्पियर लोड है और अगर कोई भी सीज़न में या गर्मियों में ज़्यादा लोड हो जाता है तो या सर्दियों में ज़्यादा लोड हो जाता है तो उस हिसाब से भी हम उसको सिलेक्ट करते हैं कि इससे डबल या उससे हम 50% करंट है और ज़्यादा फ्लो हो जाए, जिससे जो हमारा conductor है वो प्रॉपर वर्क करता रहे, उसमें कोई नुकसान ना हो।
तो उस हिसाब से हम इसको सेलेक्ट कर लेते हैं। लेकिन जो हमारा 11 kv का जो वायर है वो पतला है इस वाले से, क्योंकि यहाँ पर 100 एम्पियर का लोड है तब भी हमने इतना मोटा यूज़ किया है वायर। लेकिन उसके बाद जो 11 kv है इस प्रकार के, तो हमारे इस जो वायर है, जो हमने वायर को सिलेक्ट किया है 100 एम्पियर के लिए, इसमें तो सिर्फ हमारे 100 घर जुड़े हैं। लेकिन जो हमारी 11 kV की सप्लाई आ रही है उसमें तो हमारे बहुत सारे घर जुड़े होते हैं, बहुत सारी जगह को सप्लाई देती हुई चले जाएगी, फिर भी वो वायर हैं वो ख़राब नहीं होते हैं। वो करंट को कैसे कैरी करते हैं, तो इसके लिए आपको करंट और वोल्टेज का एक रिलेशन पता होगा कि जब भी वोल्टेज बढ़ता है तो करंट है वो कम हो जाती है। तो इसी प्रकार से अगर हम समझें तो जो हमारा 440 वोल्टेज है वो बहुत कम है 11 kV से, तो जिससे जो हमारा 11 जो 440 वोल्टेज है उसमें जो एम्पियर में जो करंट आ रहा है वो 100 एम्पियर आ रहा है। लेकिन जब ये वोल्टेज 11 kV में कन्वर्ट होगा तो करंट और वोल्टेज को हमें कम ज़्यादा नहीं करना होता है, ऑटोमेटिक कम ज़्यादा हो जाता है ट्रांसफार्मर से। तो जितने रेशो में जो वोल्टेज है वो बढ़ेगा तो उतने रेशो में जो करंट है वो कम हो जाएगी जो 11 kV की सप्लाई है उसमें। तो जो 440 वोल्टेज की जो सप्लाई थी वो 11 kV हो गई है, तो उसमें जितने परसेंट या जितने रेशो में जो वोल्टेज बढ़ा है उतने ही रेशो में हमारी जो करंट है वो कम हो जाएगी। तो यहाँ पर जो 100 एम्पियर करंट थी वो 11 kV में जाके बहुत ही कम हो जाएगी, ना के बराबर हो जाएगी उस conductor में। तो इसीलिए जो conductor है वो इस प्रकार के, जैसे हमने 100 घर को कनेक्ट किया है, इस प्रकार के कई घरों को, हज़ारों घरों को सप्लाई देती हुई वो लाइन चली जाती है और जो conductor है वो आसानी से उस लोड को कैरी कर लेता है, क्योंकि इतने लोड से उसे कुछ भी फ़र्क नहीं पड़ता, इससे वो कितना ही ज़्यादा करंट है वो फ्लो करा सकती है 11 kV की सप्लाई। तो इसीलिए जगह जगह पर एक ही लाइन से सप्लाई को दे दिया जाता है कई घरों में, कई गाँव में। तो हम जहाँ पर भी सप्लाई देते हैं वहाँ पर ट्रांसफार्मर को लगा देते हैं, डिस्ट्रीब्यूशन ट्रांसफार्मर को, और उससे उस एरिए को हम सप्लाई को दे देते हैं। और इसका जो वायर है वो आसानी से कैरी कर लेता है करंट को, क्योंकि करंट बहुत कम हो जाती है तो ये आसानी से कैरी कर लेता है। तो दोस्तों अगर आपको अब भी इस पर कोई डाउट है या आपको कुछ समझ नहीं आया तो आप comment बॉक्स में हमें comment कर सकते हैं। और अगर वीडियो पसंद आया तो इसको लाइक शेयर ज़रूर करें। और जो भी दोस्त चैनल पर नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें।